नमस्कार दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं भारत के सबसे महेंगी घर की और जानिए आप इसकी खासियत तो अगर अभी तक आप मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जल्दी से कर लीजिए ताकि आप कोई अच्छी वीडियो मेरी मिस न कर दें चलिए अरोबारी का है एंटीलिया नाम का ये घर विश्व में इसकी बिलकुल अलग ही पहचान है फॉब्स के मताबिक इससे ना केवल भारत में बलकिल दुनिया में सबसे महेंगे घरों में एक माना जाता है कुछ साल पहले शीश अरब पतियों के 20 घरों के स्थान दिया गया थ इसको फोब्स में ठीक है पत्रिका में लिखा है कि रिलाइंस इंडस्टिर्स के विवसाई मुकेश अंबानी का मुंबैस थे थे 27 मंजल का घर 2010 में बनकर त्यार हुआ था एंटीलिया धरती पर सबसे महेंगा घर है चार लाख वर्गफुट में फैला इसको वासुशास्त को ध्यान में रखते हुए बनाया गया था ये घर 27 मंजल है जिसमें 188 कारों की मल्टी स्टोरी पार्किंग की सुविदा है कई सुविविंग पूल है एक योग स्टूडियो है इसकी कीमत 1-2 बिलियन डॉलर बताई जाती है एंटीलिया में 50 सीटों वाला फिल्म ठेटर है हरा भरा हैंगिंग गार्डन है इस घर में परिवार के लोगों के लिए बड़ा मंदिर भी बनाया गया है लॉबी में 9 लिफ्ट वाहन को के रख रखाव की सुविदा तीन हैली पैड स्पा और शानदार बॉल रूम है मुबई के जिस इलाके में इंटीलिया को बनाया गय है वैविश्व के सबसे महंगे इलाकों में से एक है इस घर के रख रखाव के लिए बड़ी संख्या में करमचारियों को रखा गया है इस घर को बनाने में महंगे क्रिस्चल और संग मरमर का प्रयोग किया गया है जो की बहुत दुरलब है आप देख सकते हैं इन तस्वीर नहीं बौना कर देता है यह है उस घर के कुछ इंटीरियर की फोटो आप देख सकते हैं सीडियों का डिजाइन लैंप फ्लोर चट सब कुछ बहुती शानदार तरीके से बनाई गई है और यह है उनके लिविंग रूम की एक तस्वीर इस तस्वीर में आप देख सकते हैं क इस बेडरूम को कितना ही शानदार और गोल्ड डिजाइन में बनाया गया है यह भी एक लिविंग रूम की तस्वीर है और इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि कितना शानदार और शीशों की दिवारे बनाने की कोशिश की गई है ताकि बाहर वाला व्यू बहुत अच् स्वीमिंग पूल वहे तो उसमें कई स्वीमिंग पूल है लेकिन यह सुर्फ एक स्वीमिंग पूल की तस्वीर है आप देख सकते हैं इस एक स्वीमिंग पूल में कितना ही शानदार व्यू मिल रहा है तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो ची लगी है और अगर आपको ये घर अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजी क्योंकि मैं बहुत ही अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए हमेशा अपलोड करता ही रहता हूं दोस्तों थैंक यू